बड़ी खपर उत्रप्रदेश के जिला बरेली के अंतरगत आने वाली सबसे चर्चित ब्लॉक वित्री चैनपूर से है जहां ग्राम बन शायद पदार्थपूर में प्रधान पती अर्शद ने अपनी सचिव रविकांत यादो पर रिश्वत मागने का आरूप लगाया ग्राम प्रधान का कहना कि गरीब लोगों के राशन कार्ट के सत्यापन के लिए सचिव रविकांत दौरा ग्राम वासियों से 100,00 रुपय मांगे चा रहे थे साथ ही इनके द्वारा ग्रामवासियों सिम्रत्यों और जन्मी के सत्यापन के लिए गये थे ग्राम प्रधान पती का कहना है कि मैंने जब ग्राम प्रधान के माध्यम से इसका विरोध किया तो इनके द्वारा मुझको धंकाया जाने लगा और कहा गया कि तुने करली प्रधानी मुझ पर नाचायस तरीके से दबाव बनाया चारा साती उनका कहना इससे पूर्व में भी कई प्रधानों से इनकी नोक जोग भी हुई उन्होंने इनकी शिकायत भी की थी लेकिन विभाग की साथगार्ट के चलते आरोप की जाच को दबा दिया गय वहीं ग्राम प्रधान ने मामले की शिकायत अधिकारियों से करने की बात रहते हैं आपको बताते चलें कि उक्तर सचे फेस्बुक जैसे सोचल अकाउंट पर काफी एक्टिव रहते हैं और कभी वर्ग विशेश पर टिपड़ी करने के साथ मीडिया और पत्रकारों पर छी कारी का में बाधा डालने का रूप लगाया और थाना प्रभारी विथरी चैनपूर में तहरीर दी है हमारे समवादाता द्वारक का लगता श्री रविकांत यादव से संपर करने की कोशिश की गई लेकिन उनका फोन बंद मिला जिसके बाद जलादिकारी महोदे श्री नि मांग रहा है मोर लगाने जी कौन सचेव है रभी कहां त्यादव यह कहां तैनात है यह प्रदारप पर है और नर्यावल में भी है तो कितने लोगों से पैसे मंगी डिमांड की गई है मेरे बाद सोचने लोग बैठे हुए तो वह हैं यहां पर भी है बैठे हुए अच्छ जाल आउंगा पढ़ सवावंगा आज कई लोगों ने फोन करा तो आये निवास पर प्रदान जी कहे और प्रदान जी जब कागश दिये तो बोले हम इस कागश पर पर 100 रुपे लेंगे जाम लोगों ने गाऊं में चामल रासन बाट रहे हैं यह सार रप्र कहां से देंग बरेली सिबिर रिपोर्ट